सो नमस्कार दोस्तों, technical boss में आपका फिर से बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आप अपने mobile se email id को हटाना चाहते हैं या फिर आप अपनी email id को delete करना चाहते हैं तो दोनों ही बातों में अलग-अलग फर्क है। पूरा वीडियो को ध्यान से समझना। यदि आप अपने mobile से केवल email id को हटाना चाहते हैं तो उसका तरीका अलग है, और यदि आप चाहते हैं कि आप अपनी email id को delete भी कर दे तो उसका तरीका अलग है। दोनों ही तरीके आपको बताने वाला हूँ, लेकिन तरीके जानने से पहले कुछ मेरी बातों को ध्यान से सुनना। email id केवल यदि आपको हटानी है तो उसका मेथड अलग होगा। वो हम उस सिनेरियो में, उन मामलों में अपने mobile se email id को हटाते हैं। मान लीजिए कि हम कोई दूसरा mobile खरीद रहे हैं और उसमें हमें अपनी email id अब लॉगिन करनी है, तो जो हमारा पुराना mobile था उससे हम हटा देंगे email id को, दूसरे वाले में लॉगिन कर देंगे। या फिर आपने किसी का पुराना mobile लिया, उसमें बहुत सारी email id पहले से डली हुई है, आप चाहते हो यार इनको हटा दूं, उनके पास मेरी इन्फॉर्मेशन जा रही है, तो उन id को आपको हटा देना चाहिए यदि आप किसी का पुराना mobile खरीदते हैं। या फिर आपके पास जो mobile है उसमें किसने मतलब अनजाने में गलती से अपनी email id लॉगिन कर दी थी और वो आज भी जो कि तू उसमें ही पड़ी है और आपको दिख रहा है कि यार चार पाँच email id पड़ी है, पता नहीं किस किस की है, तो आप उन सभी email id को अपने mobile से हटा देंगे, delete नहीं करेंगे। लेकिन यदि आप चाहते हो किसी पर्टिकुलर email id को delete ही करना और वो email id भी आपकी है, तो वो कैसे करेंगे और कैसे email id mobile से हटाएंगे, तो दोनों तरीकों को अब एक एक करके ध्यान से समझते हैं। चलिए शुरू करते हैं। अब दोस्तों देखिए, मेरे पास ये एक mobile है, मैं चाहता हूं इस mobile में जो email id है उसको हटाना या फिर उस email id को delete करना, दोनों बातें अलग-अलग होगी। यदि आप चाहते हैं email id को केवल हटाना तो उसका प्रोसेस अलग होगा, और यदि आप चाहते हो जो आपके mobile में email id है, पर्टिकुलर कोई भी email id हो सकती है, उसको delete करना, तो उसका प्रोसेस अलग होगा। तो पहले हम जानते हैं कि email id को delete कैसे करेंगे और उसके बाद हम जानेंगे कि यदि आपको केवल email id हटानी हटानी है mobile से, ओके, वो काम आप कैसे करेंगे। तो चलिए, तो सबसे पहले आपको क्या करना है, अपने mobile की जीमेल ऐप पर इस तरीके से आ जाना है। जैसे आप सभी लोगों के mobile में जीमेल ऐप रहती है, जीमेल ऐप पर आपको क्लिक करना है आकर। इसके बाद यहां पर आने के बाद यहां पर क्लिक करना है लोगों पर, अपने ऊपर की साइड प्रोफाइल पर। जैसे आप यहां पर क्लिक करते हैं, यहां पर आपकी सभी email id आ जाएगी। जिसको भी आप delete करना चाहते हैं उस पर आप सिंपली क्लिक करेंगे। जैसे कि मैं करना चाहता हूं पहले नंबर की जो email id है इसको ध्यान रखना, जैसे ही आप इस वाले पर क्लिक करेंगे नीचे वाली पर, ओके, तो ये वाली email id delete होगी। और यदि आप चाहते हो ये वाली delete करना तो पहले उस पर आप क्लिक कर लेंगे। कुल मिलाकर उस email id के नीचे ये आना चाहिए लिखा हुआ मैनेज your Google account. जैसे ये वाली email id मुझे delete करनी है, इसके नीचे आ गया लिखा हुआ मैनेज your Google account, तो इसका मतलब मुझे यही email id delete करनी है। तो यहाँ पर आप क्लिक कर देंगे, मैनेज your Google account पर क्लिक जैसे आप करेंगे अगला पेज इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर ये आपका गूगल account का पेज खुल जाएगा। यहाँ पर आपको क्या करना है, देखिए सिंपली और सिंपली यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा डेटा एंड प्राइवेसी का। डेटा एंड प्राइवेसी पर आपको क्लिक जो है कर देना है। इसके बाद आपको सिंपली नीचे चलते जाना है।
नीचे चलते जाना है और यहाँ पर आपको नीचे ही चलते जाना है। ओके, यहाँ पर दोस्तों जैसे ही आप आ जाएंगे सबसे नीचे, यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा delete your Google account, तो आपको यहाँ पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप यहाँ पर दोस्तों क्लिक कर देंगे अगला पेज खुलेगा और यहाँ पर दोस्तों आपको पासवर्ड डालने के लिए बोला जाएगा। यदि आपको अपनी email id का पासवर्ड नहीं पता है और आप उसको delete भी करना चाहते हैं तो email id का पासवर्ड को कैसे रिकवर करते हैं, इस video के लास्ट में ऊपर के साइड एक video आएगी, उसको देखकर सीख लेना। ओके, तो यहाँ पर सिंपली मैं अपने पासवर्ड को डाल देता हूँ। हाँ दोस्तों, एक चीज़ और ध्यान से सुनना, अब यदि आप अपनी email id के पासवर्ड को रिकवर भी नहीं कर पा रहे हो, आपके पास कोई ऑप्शन नहीं है, तो आप केवल उसको mobile से हटा देना। जब वो डीएक्टिवेट हो जाएगी आपके mobile से, आप उसमें लॉगिन नहीं करेंगे तो गूगल छह महीने के बाद, सात महीने के बाद उसको अपने आप ही delete कर देगा। ओके, तो यहां पर लेकिन यदि आपको तुरंत ही delete करनी है तो आपको पासवर्ड यहां पर डालना होगा। तो चलिए मैं पासवर्ड यहां पर अपना डाल लेता हूं। तो दोस्तों देखिए, जैसे आपने पासवर्ड डाला तो इस तरीके से अगला पेज ओपन हो जाएगा, जैसे मेरा हो गया है। यहां पर आपसे बोलता है डाउनलोड your data, तो यदि आपका कुछ डेटा है उस mail id पर आप उसको डाउनलोड करना चाहते हैं तो इस बटन पर क्लिक करके अपने डेटा को आप डाउनलोड कर सकते हो। उसके बाद आप अपनी email id को delete कर सकते हो। ओके, या फिर यदि डा-, डाटा भी डाउनलोड नहीं करना चाहते तो, तो भी आप जो है अपनी email id को delete कर सकते हो। ओके, ये आप पर डिपेंड करता है डाउनलोड करना है या नहीं करना है। उसके बाद यहाँ पर आपको नीचे आना है। ओके, यहाँ पर ये बोलता है गूगल पेमेंट सेंटर है आपका। ओके, क्योंकि इस पर मेरी वेबसाइट चल रही है email id पर, तो ये बोलेगा कि क्या आप जानबूझकर इसको delete कर रहे हो, तो हम यहाँ पर टिक कर देंगे। ओके, इसके बाद ये बोला है ये कुछ ऐप है जो कि आपकी email id पर चल रही है, कुछ फोटोज है आपकी, ओके, सब कुछ है ये आपका, तो क्या इनको delete करना चाहते हो आप, क्योंकि email id के साथ साथ ये सब कुछ डेटा आपका delete हो जाएगा। तो यदि आप चाहते हो सब कुछ delete करना, ओके, तो यहाँ पर सिंपली क्लिक कर देंगे। या फिर यदि आप ये डेटा देखना चाहते हो तो सबसे ऊपर डाउनलोड डेटा आ रहा था तो वहां से आप डाउनलोड कर लेंगे। इसके बाद सिंपली यहां पर आप क्लिक करेंगे delete account. ओके, तो यहां पर दोस्तों देखिए, मैं तो अभी नहीं करना चाहता क्योंकि इस पर वे-, मेरी वेबसाइट चल, चल रही है, यदि मैं delete कर दूंगा तो मेरा तो भाई काम ही खराब हो जाएगा। ओके, तो यहां पर आपको जैसे delete account पर आप क्लिक करेंगे तो आपकी email id delete हो जाएगी। ओके, लेकिन दोस्तों यहां पर ध्यान रखना है एक चीज का, आपको उसको एक महीने तक लॉगिन नहीं करना है जिस email id को आप delete करेंगे। यदि आप उसको दोबारा से लॉगिन करेंगे तो वो दोबारा से रिकवर हो जाएगी, चांस है उसके। तो आपको एक बार delete करके भूल जाना है फिर। ओके, कभी आप फिर उसको बार बार लॉगिन करके देखें delete हुई या फिर नहीं हुई, वो delete हो जाएगी। ओके, लेकिन सर्वर से हटने में थोड़ा टाइम लगता है, इस चीज़ को आपको ध्यान रखना है। तो ये तो था दोस्तों delete करने का प्रोसेस। तो ओके, delete account पर जैसे क्लिक करेंगे delete आपकी email id हो जाएगी। ओके, तो ये था दोस्तों कि किस तरीके से आप अपनी email id को delete करेंगे। अब दोस्तों जानेंगे हम कि यदि आप delete नहीं करना चाहते, केवल आप चाहते हो मेरे mobile से email id वो हट जाए बस, है ना, मुझे कोई मतलब नहीं यार जिसकी email id होगी होगी उसकी वो खुद delete करता रहेगा। ओके, या फिर कोई जरूरी भी नहीं रहता है कि आप email id को delete करें, क्योंकि दोस्तों जब आप उसमें एक्टिविटी नहीं करेंगे कुछ भी तो गूगल उसको अपने आप ही delete कर देता है छः सात महीने के बाद, है ना, या कुछ तो और टाइम के बाद। ये बात आपको ध्यान रखनी है। अब यहाँ पर दोस्तों यदि आप चाहते हो अपने mobile से email id को हटाना, ओके, आपके पास कोई पुराना mobile है उसमें बहुत सारी email id आपको पता भी नहीं यार किस किस की email id है, या फिर आप उनका पासवर्ड भूल गए थे, अब उनकी कोई आपको email id की जरूरत नहीं है, बस आपको चाहना है कि बस मेरे mobile से mail id हट जाए, है ना। क्योंकि दोस्तों कभी कभी ऐसा होता है आपका डेटा भी दोस्तों जाता है, है ना, तो mail id किसी और की हो तो उसके पास आपका डेटा भी चला जाएगा। तो कभी भी किसी का भी email id अपने mobile में मत रखना, क्योंकि उसके पास आपकी लोकेशन वगैरह सभी हिस्ट्री जो भी आप सर्च करते हो सब कुछ जाता रहता है, है ना। email id से ही चलता है सब कुछ, आपको पता है, तो ये बहुत ज़रूरी हो जाता है। तो email id आप कैसे हटाएंगे, सिंपली यहाँ पर आपको वापस से फिर आपको अपनी mail id पर ही जाना है, जीमेल ऐप पर जाना है। ओके, जीमेल ऐप पर जाने के बाद वापस से आपको लोगो पर ही यहाँ पर क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद देखिए, पिछली बार हमने मैनेज your account पर क्लिक किया था, इस बार हम क्लिक कहाँ पर करेंगे, email id को mobile से हटाने के लिए केवल। सबसे नीचे आएगा लिखा हुआ manage account on this device. इस डिवाइस में जो account चल रही है उनको हम मैनेज करेंगे, है ना। किसी को delete करना है उसको delete कर देंगे, है ना। तो यहां पर हम क्या करेंगे, manage account on this device पर क्लिक कर देंगे। जैसे यहां पर क्लिक करेंगे, आपके फोन में जितनी भी email id है उन सभी की लिस्ट यहां पर आ जाएगी। जैसे मेरे mobile में दो ही email id है। ओके, सिंपल ही है, यहाँ पर बहुत ही सिंपल है, यहाँ पर कुछ भी नहीं करना। जिस, जिस email id को आप delete करना चाहते हैं सिंपली उस पर इस तरीके से क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए remove account आ रहा है। जैसे ही आप यहाँ पर remove account पर क्लिक करेंगे, ओके, remove account, okay, तो आप लोग देख सकते हो एक ही email id रह गया है, दूसरी गायब हो चुकी है, है ना। तो अब यदि अपने जीमेल ऐप में भी जाकर देखेंगे, यहाँ पर गए जीमेल ऐप पर, तो यहाँ पर आप देखेंगे एक ही mail id आ रही है, है ना, और सभी delete हो गई है। प्ले स्टोर पर भी जाकर देखेंगे, ओके, तो यहाँ पर दोस्तों चलिए देखते हैं, है ना, तो यहाँ पर भी एक ही email id आ रही है, बाकी हट गई है, है ना। तो इस तरीके से आप mail id को हटाएंगे और delete करना कोई ज़रूरी नहीं है, मैंने आपको बताया, है ना। उसको यदि आप हटा भी देंगे तो यहीं से काम आपका पॉजिटिव हो जाएगा, कोई ज़रूरत नहीं है delete विलीट करने की। यदि हाँ delete ही है, आपको चाहना ही है तो आप उसको delete कर सकते हो, है ना। I hope ये video आपको अच्छी लगी होगी, कुछ सीखने को मिला होगा। video को लाइक दोस्तों जरूर करना, बहुत मेहनत लगती है video बनाने में। सो नमस्कार दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।